तो आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके से आलू के पापड़ कैसे बना सकते हैं वो बताऊंगी। तो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं और मैं आपको इसको फ्राई करके भी बताती हूँ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इसको व्रत में भी खा सकते हैं बनाकर। ये बहुत ही ईजी तरीके से और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी recipe है। तो एक बार आप इस तरीके से ये आलू के पापड़ इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। तो आप देख सकते हैं आलू के पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले इस टाइम मैंने तीन से चार आलू लिए हैं और आलू इस टाइम मैंने बॉईल करके लिए हुए हैं, अच्छी तरीके से बॉइल्ड हैं और इसका मैंने इस तरीके से छिलका भी निकाल लिया है। और अगर आपको recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और आप चाहें तो इसको व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। अभी शिवरात्रि का व्रत आ रहा है, आप किसी भी व्रत में इसको बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगेगा और ये हेल्दी recipe होती है। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले ये मैंने इस तरीके से एक बाउल ले लिया है और ये मैंने कद्दूकस करने वाला ले लिया है। तो अच्छी तरीके से आलू को सबसे पहले कद्दूकस कर लेना है। मेरे को पता है कि ये अच्छी तरीके से बॉईल हो चुके हैं, बट इसको कद्दूकस मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि ये बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं रहें। तो इस तरीके से कद्दूकस कर लेंगे, बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। नहीं तो जो आपके पापड़ हैं वो बीच में से क्रैक आ सकते हैं, फट सकते हैं। अगर वो मोटे कोई भी रह गया तो थोड़ा सा भी दरदरा रह गया तो आलू का पीस। तो इस तरीके से कद्दूकस कर लेंगे और बिल्कुल ईजिली कद्दूकस हो जा रही है, आप खुद भी देख सकते हैं ये। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और फेसबुक पेज को अभी तक जिन्होंने फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से सभी आलूओं को कद्दूकस कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से मैश भी हो चुके हैं आलू। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से मैं इन सभी को कर लूँगी। तो इस तरीके से बिल्कुल ईज़िली हो जाएंगे, बट आपको इस तरीके से ज़रूरी करना है इसको कद्दूकस। तो अच्छी तरीके से जो थोड़ा थोड़ा बचा है उसको भी कर लेना है और ये बहुत ही ज़्यादा कम सामान में बन जाता है। ये व्रत के लिए आप बना सकते हैं, वैसे भी नॉर्मली भी आप इसको खा सकते हैं। आलू के पापड़ लगते भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। तो आप देख सकते हैं आलू के पापड़ बनाने के लिए ये मैंने मिर्ची ली है, तीन मिर्ची ली है इस टाइम आप देख सकते हैं सूखी। और अब इसमें डालेंगे हींग। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो हींग डालना स्किप कर दीजिए आप। और आप लाल मिर्च की जगह काली मिर्च जो होती है उसको भी आप कूट कर डाल सकते हैं अगर आप व्रत के लिए बना रहे हो तो। तो अच्छी तरीके से कूट लेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से इसको कूट लिया है। तो अब इसको हम आलू के पेस्ट में डाल देना है। और ये लिया मैंने धनिया खूब सारा, तो डाल देंगे इस तरीके से। अगर आपको ज़्यादा भी नहीं लेना है, बट ये आलू के बैटर के हिसाब से तो ये ज़्यादा ही है। और अब इसमें एक चम्मच के लगभग जीरा डाल देंगे। और जो जो व्रत में चीज़ यूज़ होती हैं आप सेंधा नमक और इसमें काली मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। इस टाइम मैंने नॉर्मल नमक लिया है, तो नमक को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से मैश कर लेना है सभी चीज़ों को आलू के मसाले में। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से इसको कर लेंगे।
तो ये बैटर बहुत ही ज़्यादा आप, अगर आपको टेस्ट करके देखना है तो आप टेस्ट भी कर सकते हैं कि आपकी नमक मिर्च कम ज़्यादा है तो आप ऊपर से भी डाल सकते हैं अगर कम हो तो। और अगर आपको, आपके पास ज़्यादा डल गई हो तो आप एक काम और कर सकते हैं, आप एक और आलू को मैश करके इसी तरीके से डाल सकते हैं। तो अच्छी तरीके से इस तरीके से जैसे हम लोग रोटी बनाने के लिए आटा गूँथते हैं उस तरीके से मैंने इसको अच्छी तरीके से गूँथ लिया है ताकि जो भी इसमें चीज़ें होंगी वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगी और बिल्कुल भी बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं रहेंगी आलू के, आप देख सकते हैं बैटर में। तो बिल्कुल इसी तरीके से इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो इसे आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। तब जो हाथों में थोड़ा सा लगा इस तरीके से निकाल दूँगी मैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आलू का मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से बन के तैयार हो चुका है और कितने कम टाइम में बनाया आप ये भी देख सकते हैं। तो इसमें ना तो आपको कोई बेलने की झंझट होगी, ना आपको कोई बॉईल करने की ज़रूरत होगी। तो इस तरीके से हाथों में तो सबसे पहले लगाएंगे ऑयल और फिर इस तरीके से गोले बनाकर तैयार कर लेंगे आलू के। तो आप देख सकते हैं मैंने गोले बनाकर भी तैयार कर लिए हैं। तो अब ये थोड़ा साइड में लगा देना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने शीट ले ली है। जो हम टेबल के ऊपर आप देख सकते हैं बिछाते हैं वही वाला मैंने आप लिया, वही वाला मैंने शीट लिया, आप ये भी देख सकते हैं। तो अब इस तरीके से एक लोई रखेंगे, इस तरीके से बॉल रखेंगे आलू के मसाले की। और ये लिए मैंने पन्नी, तो पन्नी में भी मैंने ऑयल लगा लिया इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको लगा के ही लेना है पन्नी को, ऑयल को। तो अब इस तरीके से मैंने रख दिया और ये लिया मैंने प्लेट, तो प्लेट में इस तरीके से अच्छी तरीके से दबा लेना है इसको। और ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट आया, कितना ज़्यादा अच्छा बना है ये आलू का, आप देख सकते हैं पापड़ इस तरीके से। तो इस तरीके से इसी तरीके से इसी तरीके से बना लेंगे इसी प्रोसेस से। और कितना इजी है आप खुद भी देख सकते हैं। ये आप दो मिनट में, अब तो आपके घर में बच्चे भी बना सकते हैं इस तरीके से आलू के पापड़, इतने ईजिली ये बन जाते हैं। तो recipe आपको अगर थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, लाइक कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिए आपको कैसी लगी। और आपको और आपको कोई भी पापड़ की recipe चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, पहले तो लगा लेंगे पन्नी को और फिर इस तरीके से कर लेना है। और अगर आप प्लेट से नहीं करना चाहते तो आप बेल भी सकते हैं पन्नी लगाने के बाद आलू के मसाले को। तो इस तरीके से बिल्कुल गोल बने हैं ये सभी। तो इसको एक दिन की धूप दिखा देंगे, एक दिन में तो ये अच्छी तरीके से, तो एक दिन में तो अच्छी तरीके से सूख जाएंगे इस तरीके से। तो एक दिन के बाद आप देख सकते हैं इसको मैंने प्लेट में सर्व कर लिया, कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं ये और ट्रांसपेरेंट भी हो चुके हैं। और इसका कलर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो जैसे आप बाज़ार में खाते हैं आलू के पापड़ उसी तरीके से बनते हैं घर में, तो आप व्रत में खा सकते हैं, नॉर्मली खा सकते हैं। तो बिल्कुल मसालेदार आलू के पापड़ बने हैं। तो अगर आपको recipe अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए और ज़रूर एक बार इस recipe को ट्राई भी करके कमेंट करके बताएं। तो आप देख सकते हैं ये मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, तो ऑयल गर्म हो चुका है। तो अब इसमें इस तरीके से आलू इस तरीके से डाल देंगे आलू का पापड़ को।
तो इस तरीके से सिक्के तैयार हो चुका है तो मैं आपको और दिखा देती हूँ। इस तरीके से जो भी इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा और ऑयल आपको बिल्कुल ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल ज़्यादा कर लिए, कर लीजिए गरम। मीडियम रहना चाहिए ऑयल। आप देख सकते हैं इस तरीके से सिक्के तैयार हो चुके हैं कितने ईजीली। तो इसको ऑयल अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने ईजीली ये बन के पापड़ तैयार हो जाते हैं। तो अब इसी तरीके से सभी को बनाकर तैयार कर लेंगे। आपको जितना बनाना है आप उतना बना सकते हैं और आप इसको एक साल तक भी स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा एक से डेढ़ साल तक। तो अब इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं।